हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles reverse and decrease. और देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे पेंटिकल्स का कार्ड रिवर्स कहीं पैसा आपके हाथ से जाने की बात करता है। और कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी सेविंग्स आपके पास थी आप उनको कहीं इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जनरली आपका खर्चा हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आपने एक्सपेक्ट किया था उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक अनस्टेबिलिटी, एक इनसिक्योरिटी भी किसी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, जब हम कहीं इन्वेस्टमेंट भी करते हैं तब भी एक थॉट हमारे माइंड में रहता है कि पता नहीं ये इन्वेस्टमेंट उतनी फ्रूटफुल होगी या नहीं होगी। तो कुछ ऐसे से थॉट्स, कुछ ऐसी सी एनर्जीज भी इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। और पीछे किसी चीज़ को आप बहुत ज़्यादा क्लिंग कर रहे थे, बहुत ज़्यादा टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, एक अटैचमेंट महसूस कर रहे थे, तो उस चीज़ को भी आप let go करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए, ये सबके लिए अगेन थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ लोगों के लिए कोई जॉब हो सकती है, टीम हो सकती है, प्रोजेक्ट हो सकता है, कोई कुलीग हो सकता है, कोई थॉट प्रोसेस, कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है।
अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, उसको ही आप let go करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और नीचे देखिए डिक्रीज का कार्ड भी किसी चीज़ के कम होने की बात करता है। और देखिए जब भी, भी हम डिक्रीज वर्ड को सुनते हैं हम परेशान हो जाते हैं, क्योंकि नॉर्मली देखिए किसी भी चीज़ के कम होने को हमने एक नेगेटिव इमोशन, एक नेगेटिव फीलिंग के साथ एसोसिएट किया हुआ है। लेकिन हमेशा ही किसी चीज़ का कम होना बुरा नहीं होता है। जब स्ट्रेस कम होता है, जब टेंशन कम होती है, जब प्रेशर कम होता है तो देखिए हम बहुत अच्छा फील करते हैं। लेकिन जब टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ें किसी भी लेवल पे कम होती हैं तो हम परेशान होते हैं। तो देखिए फिर से सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन कोई चीज़ घटती हुई, कोई चीज़ कम होती हुई भी स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of swords and keeping still. और देखिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं हर्ट एनर्जीज की बात करता है, एक पेन, एक तकलीफ, एक परेशानी की भी बात करता है। तो देखिए ये वीकली रीडिंग है, बहुत कुछ बड़ा नहीं होगा, लेकिन फिर भी किसी लेवल पे एक बहुत कंफर्ट, एक बहुत हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय आप महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन के साथ पीछे आपने बहुत किया और इस वीक आपको एक एक्सपेक्टेशन थी और उस तरीके से चीज़ें नहीं हो रही हैं, या फिर उनकी तरफ से उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं है, या फिर देखिए हो सकता है वर्गोस आप ही बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं, बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं और छोटी-छोटी सी बातें आपको हर्ट कर रही हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ वर्गोस तो थोड़ा सा इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, कैसे आप अपने आप को इमोशनली, मेंटली, फिजिकली इतना स्ट्रांग बनाएं कि एक्सटर्नली कोई भी चीज़ आपको इफ़ेक्ट ना कर पाए, आपको बियॉन्ड द पॉइंट परेशान ना कर पाए। इस पे आप ज़रूर फोकस करें। और देखिए फिर से अगर हम थ्री ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देखें तो सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जो अगेन आपको किसी लेवल पे हर्ट कर रही हैं। और शायद इसीलिए देखिए कीपिंग स्टिल का कार्ड कहता है कि आप एकदम से you know रुक गए हैं या फिर आपने एक पॉज ले लिया है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है ना कि जब ऐसे होता है हम नम हो जाते हैं, हम किसी चीज़ को महसूस नहीं कर पाते हैं, तो वैसी सी भी एनर्जीज रह रही हैं। और कहीं देखिए कैसे आप इनमें से ही अपने आप को बाहर निकालें, आप उस पे भी फोकस करते हुए दिख रहे हैं। कैसे एक नई बिगनिंग आप करें, कैसे नए सिरे से एक you know again मैं कहूँगी नई शुरुआत अपनी लाइफ में करें, उस पे भी आप पॉज करके फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं।
तो देखिए बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं दिख रही हैं, लेकिन वर्गो ज़िंदगी इसी का नाम है, खट्टा मीठा। तो हो सकता है कि इतना मीठा इस वीक नहीं है, थोड़ा सा खट्टा है। और जब हम इस खट्टे को भी इंजॉय करते हैं तो यकीन मानिए कोई भी चीज़ हमें बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं कर पाती है। और वैसे भी ये वीकली रीडिंग है, नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा और नई चीज़ें आपकी लाइफ में लेकर आएगा। तो इस वीक आप बहुत ज़्यादा, अगेन मैं कहूँगी, किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व ना हो या फिर इन्हीं चीज़ों को बहुत अपने ऊपर ओवर पावर ना करने दें, क्योंकि देखिए जब जो भी चीज़ हमारी लाइफ में होती है हम उसको बहुत महसूस करते हैं तभी हम परेशान होते हैं। और अगर हम मेंटली अपने आप को प्रिपेयर कर लेते हैं, मेंटली you know अपने आप को समझा देते हैं, तो फिर यही चीज़ें हमें बियॉन्ड द पॉइंट परेशान भी नहीं कर पाती हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है न्यू मून इन स्कॉर्पियो, और ये कार्ड कहता है वर्क थ्रू योर फियर्स। तो देखिए किसी भी चीज़ को लेकर अगर एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं तो यहाँ पे ये कार्ड आपको कह रहा है कि बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है कि इन्हीं फियर्स में से आप अपने आप को बाहर निकालें। और मैंने हमेशा कहा है वर्गोज़ कि जो भी फियर्स हमारे लाइफ में होते हैं वो 85% ऑफ द टाइम्स बेबुनियाद होते हैं, बेसलेस होते हैं, उनका कोई वजूद नहीं होता, उनकी कोई रियलिटी नहीं होती। ये सिर्फ और सिर्फ हमारे माइंड का एक थॉट होता है, हमारे माइंड की क्रिएशन होती है। और जब हम इन फियर्स को, इन थॉट्स को क्वेश्चन करते हैं और you know positive thoughts के साथ रिप्लेस करते हैं तो ये फियर्स खुद ब खुद ही गायब हो जाते हैं। तो देखिए जो भी आप करें बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन फियर्स को आप अपफ्रंट होके डील करें, इन फियर्स से आप बाहर अपने आप को निकालें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर या फिर ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।